नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने युट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज हम इस video में बात करेंगे Gestapro kit के बारे में, जिसका उपयोग मुख्य रूप से गर्भपात यानी कि एबॉर्शन करने के लिए किया जाता है। सो, आगे हम इस video में यही देखेंगे कि इस किट को किस तरह से लिया जाता है। लेकिन उससे पहले दोस्तों एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको medicine एंड हेल्थ रिलेटेड और भी बहुत सारे वीडियोस देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों ये जो Gestapro kit है ये दो महीने के अंदर का गर्भ गिराने में मददगार है और इसे हमेशा डॉक्टर के सलाह पर ही लेना चाहिए। तो दोस्तों इस किट में इस तरह से पांच गोलियां आती है, जिसमें सबसे ऊपर की जो एक गोली होती है ये मेफेप्रिस्टोन की होती है, जो प्रोजेस्ट्रॉन का एंटागोनिस्ट होता है। और ये जो नीचे की चार गोलियां हैं ये मिजोप्रोस्टॉल की होती है, जो यूटेरस की मोटिलिटी को बढ़ाती है, जिसके कारण यूटेरस कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है और उसके अंदर का जो भी मटेरियल है वो एक्सपेल हो जाता है, जिसके कारण गर्भपात होता है। तो चलिए अब बात करते हैं इस किट को किस तरह से लिया जाता है। तो दोस्तों प्रेगनेंसी कंफर्म होने के बाद सबसे पहले आपको ऊपर की इस एक टैबलेट को सुबह नौ बजे खाना खाने के बाद खा लेना चाहिए। दोस्तों ये गोली आपको चबानी नहीं है, डायरेक्टली वन ग्लास पानी के साथ निगलनी है। उसके बाद अड़तालीस यानी कि अड़तालीस घंटे का वेट करना है। मतलब यदि आपने ऊपर की गोली सोमवार को एक तारीख को सुबह नौ बजे ली है तो उसके बाद तीन तारीख को सुबह नौ बजे आपको ये चारों टैबलेट एक साथ लेनी है। लेकिन इन चारों टैबलेट को लेने का तरीका थोड़ा अलग है। आपको इसे पानी के साथ निगलना नहीं है, आपको ये आपकी जीभ के यानी कि टंग के नीचे रखकर लेनी है। मतलब उनको अपने आप पिघलने देना है। वो डिसॉल्विंग टैबलेट होती है। ये चार टैबलेट जब आप लेते हो तो उसके बाद आपको ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो इस तरह से इस पूरी किट को लिया जाता है। ध्यान रहे दोस्तों, इस किट को हमेशा आपको अपने डॉक्टर की सलाह पर ही लेना है, सेल्फ मेडिकेशन ना करें, क्योंकि हर किसी की मेडिकल कंडीशन अलग होती है और आपके डॉक्टर आपको आपके मेडिकल कंडीशन के अनुसार दवा प्रेफर करेंगे। उसका लेने का तरीका डॉक्टर आपको अलग बता सकते हैं। सो सेल्फ मेडिकेशन ना करें। तो चलिए दोस्तों, आज के video में बस इतना ही। आशा करती हूँ कि इस video की जानकारी आपको हेल्पफुल रही होगी। अगर video पसंद आया तो video को लाइक शेयर कमेंट जरूर कर दीजिएगा और ऐसे ही medicine and health related videos के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। धन्यवाद।